हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
खाली समय में क्या करती थी Divya?
मैं खाली समय में सोती थी। <laughs> Medium doesn't matter. Hindi medium से हैं, उनको इंग्लिश से दूर नहीं भागना चाहिए। मम्मी का बेसिकली मैं उनको देख के मोटिवेट होती थी कि मुझे ऐसा लगता था कि शायद उनके लिए मुझे करना है ये सब। आंसर राइटिंग तब होनी तो चाहिए जब आपके पास इतनी नॉलेज है कि आप लिख सकें। ऐसा है कि आपकी लैंग्वेज एक स्टैंडर्ड की होनी चाहिए, ऐसे नहीं कि जो आप मतलब बात कर रहे हैं जिस लैंग्वेज में वो ही लिख दें। कोचिंग ज़रूरी ही है, आपको अपने आप पे भरोसा रखना है और बस मेहनत करनी है।
सफ़र में धूप तो होगी, जो चल सको तो चलो, सभी हैं भीड़ में, तुम भी निकल सको तो चलो। किसी के वास्ते राहें कहाँ बदलती हैं, तुम अपने आप को खुद ही बदल सको तो चलो, सफ़र में धूप तो होगी। निदा फाजली साहब की ये पंक्तियाँ बहुत सटीक बैठती हैं नो योर टॉपर की सीरीज़ में आज की हमारी गेस्ट पर। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राघवेंद्र शर्मा है और 2021 में हुई सिविल सेवा परीक्षा में मैंने 340वीं रैंक प्राप्त की है और मुझे इंडियन पुलिस सर्विस यानी आईपीएस अलॉट हुआ है। नो योर टॉपर सीरीज़ में आज हमारी जो गेस्ट है, मुझे लगता है उनको किसी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है, but she is Divya Tanwar और Hindi medium से टॉपर हैं। Thank you Divya आने के लिए। ऑल्दो मैंने जैसे कहा कि आपको किसी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है, बट फिर भी मैं चाहूँगा कि आप एक बार शॉर्ट में अपने बारे में थोड़ा बताइए।
मेरा नाम Divya Tanwar है। मैंने UPSC के 2021 में 438 रैंक हासिल की है और मैं हरियाणा के महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट के निम्बी गांव से बिलोंग करती हूँ और मैंने अपनी स्कूलिंग के बाद अपनी ग्रेजुएशन अपने डिस्ट्रिक्ट के ही कॉलेज से की है और उसके बाद मैंने अपनी UPSC की प्रिपरेशन स्टार्ट की और फर्स्ट अटैम्प्ट में I got IPS.
सो Divya, पहला सवाल यही कि, अ, UPSC के बारे में सोचा कहाँ से, क्योंकि, अ, हरियाणा में शायद अभी तक उतना क्रेज़ नहीं है जैसा हम अदर नॉर्दर्न स्टेट्स में देखते हैं, तो ये UPSC का आइडिया आपके मन में कहाँ से आया?
अ, मतलब UPSC का मैंने अपने ग्रेजुएशन के टाइम सोचा था और ग्रेजुएशन में ही मैंने मतलब यूट्यूब पे जो टॉपर्स होते हैं उनको, उनको देखा और मतलब वहीं से मुझे लगा कि एक बार मतलब UPSC ट्राई करना चाहिए और उसके बाद आफ्टर माय ग्रेजुएशन मैंने मतलब एकदम स्टार्ट कर दिया था।
और जैसे कि हम जानते हैं आपने तैयारी ज़्यादातर घर से ही की है, तो, अ, Divya, कितनी मुश्किलें आई कि आप घर से अपने एक छोटे से कमरे में बंद होकर के आप तैयारी कर रहे हैं, आपके पास वो एक्सपोजर नहीं है जो यूजुअली सिटी में मिलता है, तो कैसे, कैसा था वो, कितनी मुश्किलें आई?
यस यस। जी जी। अ, मतलब हम ये तो नहीं कह सकते एकदम कि मुश्किलें ही उनको कहेंगे, मतलब मैं इंजॉय करती थी अपनी पढ़ाई, मुझे ऐसा नहीं लगा कि बहुत ही मुश्किल है, लेकिन थोड़ा सा बस ये होता है कि आपके पास सोर्सेस कम हो सकते हैं, जैसे गांव में मैगज़ीन आपको अवेलेबल नहीं हो पाएंगी या फिर टेस्ट सीरीज़, मतलब आप जो टेस्ट लिखेंगे उनको इवेलुएशन के लिए कोई आपको नहीं मिल पाएगा, लेकिन मैं ऑनलाइन मतलब ये चीज़ें अरेंज कर लेती थी, जैसे इवेलुएशन हो या फिर मैगजीन्स हो।
तो Divya, जैसे UPSC के जो एस्पिरेंट्स हैं उनके दिमाग में कहीं ना कहीं ये धारणा बनी हुई है कि अगर तैयारी करनी है तो तुम्हें दिल्ली जाना पड़ेगा, मुखर्जी नगर या ओ आर एन में रहना पड़ेगा, इसके बिना तैयारी नहीं हो पाती।
जी जी।
तो आपकी क्या राय है उस?
जी। नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता है कि आप अगर दिल्ली आएंगे तो ही आपका सिलेक्शन होगा, बस आपको मेहनत करनी है, अच्छे से पढ़ना है। तो मुझे लगता है वो आप घर पे रह के भी पढ़ सकते हैं, और मतलब अगर आप कंफर्टेबल हैं तो दिल्ली रह के पढ़ सकते हैं।
सो, और आपने कोई कोचिंग भी नहीं की थी, आपने सेल्फ स्टडी की है।
जी जी।
तो Divya, अगेन कोचिंग को लेकर के आपका क्या ओपिनियन है? क्योंकि ये अगेन लगता है लोगों को कि अगर हम कोचिंग नहीं कर पाएंगे तो शायद हम डिसएडवांटेज पे रहेंगे, हमारे साथ जो कॉम्पिटिटर्स हैं वो कोचिंग कर रहे हैं, उनको सारी मतलब कोचिंग मटेरियल एंड एवरीथिंग मिल रहा है। तो आपको क्या लगता है कोचिंग का क्या रोल रहता है, कितना इंपॉर्टेंट है?
अ, मुझे ऐसा लगता है कि कोचिंग मस्ट तो नहीं है, मतलब ऐसे बहुत से टॉपर्स मैंने खुद देखे हैं, मतलब जो मेरे बैच के भी हैं या पहले भी, जिन्होंने विदाउट एनी कोचिंग मतलब सेलेक्ट हुए हैं। तो मुझे ऐसा लगता है बस कोचिंग से आपको ये फ़ायदा हो सकता है कि गाइडेंस मिल जाती है प्रॉपर, लेकिन ऐसा नहीं है कि कोचिंग ज़रूरी ही है। आपको अपने आप पे भरोसा रखना है और बस मेहनत करनी है। तो मुझे लगता है वो विदाउट कोचिंग भी।
मतलब बिना विदाउट कोचिंग भी बिल्कुल किया जा सकता है।
यस यस यस।
करेक्ट। अक्सर लोग ऐसा कहते हैं कि जो बोलते हैं कि फर्स्ट अटेम्प्ट ने क्लियर कर लिया, झूठ बोलते हैं, तैयारी लोग चार चार साल से कर रहे होते हैं।
जी।
तो आप आपने कब से तैयारी शुरू की थी?
मैंने अपने ग्रेजुएशन के जस्ट बाद स्टार्ट कर दिया था, मतलब शायद जून में मेरा मतलब एग्ज़ाम्स थे फाइनल ईयर के, और उसके बाद जुलाई से ही मैंने शुरू कर दिया था अपने प्रिपरेशन, और उसके बाद लगभग वन ईयर के बाद प्रीलिम्स था, और उसके बाद मतलब इस जर्नी में लगभग हाफ ईयर लग जाता है। जैसे पहले आपका प्रीलिम्स होता है, देन मेंस होता है।
करेक्ट।
तो
तो मतलब बेसिकली आपने एक साल की ही तैयारी की है, तो मतलब एक साल में किया जा सकता है, ऐसा नहीं है कि आप झूठ बोल रही हैं और आपने हमेशा से तैयारी करके रखी। ठीक है।
हम्म।
और जैसा आप Hindi medium से टॉपर हैं तो ये देखा जाता है, मतलब अगर आप स्टैटिस्टिक्स भी देखें तो ऐसा है कि Hindi medium से बहुत कम लोग सिलेक्ट हो रहे हैं। इनफैक्ट 2010 के बाद से ऐसा देखा जा रहा है कि जो टॉपर्स या Hindi medium से जो सिलेक्शन है वो कम होता जा रहा है। तो आपको क्या लगता है क्या रीज़न हो सकता है इसके पीछे?
मैं ये कहूँगी कि देखिए UPSC के लेवल पे कोई बायसनेस तो नहीं होती होगी, मतलब कि मीडियम को लेके कि आप Hindi medium से इसलिए आपका सिलेक्शन नहीं होता है। लेकिन बस थोड़ा सा ये है कि हो सकता है कि Hindi medium में थोड़े थोड़े सोर्सेज कम होते हैं, जैसे कंटेंट के लेवल पे आपके पास साइट्स आपके पास थोड़ी कम होंगी, तो उसके लिए हम ये कर सकते हैं कि Hindi medium वाले थोड़ा एक्स्ट्रा एफर्ट कर सकते हैं, मतलब जहाँ हमको अच्छे सोर्सेज इंग्लिश मीडियम में मिल रहे हैं वो हम फॉलो कर सकते हैं। मतलब तो सिलेक्शन कम होने की वजह शायद हो सकता है कि हमारी मेहनत में कमी रही हो, लेकिन UPSC के लेवल पे ऐसी बायसनेस तो मुझे नहीं लगती।
करेक्ट। मतलब सिर्फ मीडियम आपके सिलेक्शन ना होने का कारण नहीं है।
हाँ सर, बिल्कुल, अगर आप पूरी मेहनत करेंगे तो, और इस बार तो बहुत अच्छी रैंक भी आई है Hindi medium से, सिलेक्शंस भी हुए हैं।
मतलब वही बात कि ऐसा भी देखा जाता है, मैं इनफैक्ट कुछ लोगों को जानता हूँ जो Hindi medium से हैं, बट वो कहीं ना कहीं उनका सिलेक्शन नहीं होता है और वो इस उनको हमेशा ये लगता है कि ये मीडियम की वजह से नहीं हो रहा है।
जी जी। नहीं।
तो उनको सबसे बड़ा ये लगता है कि हम हिंदी से इंग्लिश चेंज कर लें। कई ऐसे लोग होते हैं जिन्होंने पढ़ाई हिंदी में की है, बट वो चाहते हैं कि हम इंग्लिश में चेंज करके इंग्लिश में पेपर दें।
नहीं, जी। मतलब जिस लैंग्वेज में आप एकदम कंफर्टेबल हैं, जिस लैंग्वेज में आपको लगता है कि आप अच्छे से मतलब अपने आप अपने आंसर्स को एक्सप्लेन कर पाएंगे, आपको वो चूज़ करना चाहिए। मैं मतलब मीडियम डजेंट मैटर मच कि मतलब इससे फ़र्क पड़ेगा कि आपके पास कौन सा मीडियम है। और इस बार का रिजल्ट देख के शायद मुझे लगता है ये परसेप्शन चेंज होना जाना चाहिए कि सिर्फ मीडियम वजह होता है सिलेक्शन ना होने का।
करेक्ट। सो करीब इस बार टॉप हंड्रेड एंड टेन में तीन तीन चार लोग हैं, टॉप ट्वेंटी में भी दो लोग हैं शायद।
Yes sir, yes yes, top ट्वेंटी में। यस यस।
अब स्टेजेस के हिसाब से चलते हैं प्रिपरेशन की। जैसे पहला स्टेज प्रीलिम्स का होता है, तो प्रीलिम्स में भी अगर हम Hindi medium स्पेसिफिक बात करें तो एक सी सेट जो होता है वो बहुत बड़ा एक हेडेक होता है Hindi medium वालों के लिए।
हम्म। जी जी। जी।
और हमने देखा कि जब सी सेट आया था तो काफ़ी प्रोटेस्ट भी हुए थे। अब सी सेट क्वालिफाइंग है, बट स्टिल एक कहीं ना कहीं Hindi medium aspirants के दिमाग में रहता है कि वो कहीं ना कहीं सी सेट की वजह से पीछे रह जाए।
मुझे ऐसा लगता है कि जो बच्चे Hindi medium से हैं उनको इंग्लिश से दूर नहीं भागना चाहिए, क्योंकि सी सेट में आपके पास इंग्लिश आता है, मैथ्स आता है, रीजनिंग आता है। तो अगर आपकी इंग्लिश अच्छी है तो मुझे लगता है वो एक बेनिफिट हो जाता है सी सेट में। और सी सेट के लिए एक ही मतलब इसका सोल्यूशन है कि आप बार बार प्रैक्टिस करें, मतलब प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चंस हैं आप उनको अच्छे से करें, मतलब आप, आप हेल्प ले सकते हैं सी सेट के लिए। चूँकि मेरा मैथ्स बैकग्राउंड रहा है और मेरी पढ़ाई भी इंग्लिश मीडियम से रही है, तो शायद मैं उतना कंफर्टेबल नहीं हूँ कि उनको बता पाऊँ कि क्या एक्स्ट्रा एफर्ट करना चाहिए। लेकिन मुझे यही लगता है आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखिए अच्छे से, कुछ हेल्प ले लीजिए, बार बार अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो उसी सेट हो जाएगा।
तो बेसिकली मतलब ऐसा है कि आपको Hindi medium से हैं फिर भी आपको इंग्लिश से भागना नहीं है।
जी जी बिल्कुल।
आपको इंग्लिश में जहाँ पे रिसोर्सेज मिल रहे हैं उसको इंग्लिश में पढ़ने की कोशिश कीजिए और सी सेट की प्रैक्टिस करनी चाहिए।
जी जी।
और एक और चीज़ मैंने देखी कई बार कि Hindi medium में जो इंग्लिश का ट्रांसलेशन होता है वो कई बार थोड़ा अटपटा हो जाता है, ऐसा कभी हुआ है?
बिल्कुल होता है थोड़ा सा, वो UPSC में भी एक दो क्वेश्चंस में होता है, लेकिन मैंने वही बोला ना, अगर आपकी इंग्लिश अच्छी है तो आप एक बार इंग्लिश वाला भी रीड कर लेंगे। जैसे एसे में हम पढ़ते हैं तो हिंदी तो पढ़ते ही हैं, साथ साथ इंग्लिश भी पढ़ लेते हैं ताकि वो अच्छे से समझ में आ जाए कि पूछना क्या चाह रहा है। तो लेकिन इस मतलब अब तो UPSC भी इस चीज़ को मानने लगी है और ट्रांसलेशन इस बार तो ठीक था, मतलब ऐसी कोई दिक्कत नहीं आई।
और जैसे न्यूज़पेपर एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है आपकी प्रिपरेशन का, और हम ये देखते हैं कि जैसे इंग्लिश में हमारे पास द हिंदू या इंडियन एक्सप्रेस है जिसका कंटेंट टॉप नॉच होता है और UPSC के लिए काफ़ी अच्छा होता है, बट हिंदी में शायद वैसे न्यूज़पेपर्स उतने नहीं हैं, तो आप कौन सा पढ़ती थी?
हम्म। बिल्कुल। जी जी। मैं द हिंदू पढ़ती थी।
अच्छा।
मुझे भी ऐसा लगता है कि हिंदी में शायद उतना एनालिटिकल नहीं होता है जितना इंग्लिश में होता है, तो कोशिश करनी चाहिए हर मतलब Hindi medium एस्पायरेंट को कि एक बार इंग्लिश का न्यूज़पेपर देख ले, कम से कम उसका एनालिसिस देख ले। अगर प्रॉपर पढ़ नहीं पाता है तो आप यूट्यूब पे जाके किसी का भी एनालिसिस देख लो, तो उसे एक घंटे में आपको पता चल जाएगा कि क्या क्या इम्पोर्टेंट है।
सो बेसिकली या मतलब आपको ऐसा नहीं है कि द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस बिल्कुल आप कर ही नहीं सकते, ऐसी सोच के साथ नहीं चलना है।
जी बिल्कुल।
कोशिश कीजिए डिक्शनरी लेके बैठिए, बिल्कुल आपके लिए थोड़ी मुश्किल होगी ज़्यादा, लेकिन अब आपको सिलेक्शन लेना है तो वो एक्स्ट्रा करेक्ट।
हाँ, एफर्ट करना ही पड़ेगा।
तो अभी प्रीलिम्स की बात हो गई और मुझे लगता है मेंस की बात करते हैं। तो सबसे पहले पहला ये सवाल होता है कि आंसर राइटिंग कब से स्टार्ट करनी चाहिए, तो आपने कब से स्टार्ट की थी?
मैंने ऑप्शनल की आंसर राइटिंग तो पहले ही शुरू कर दी थी, प्रीलिम्स से पहले, मतलब लगभग मैं लिख लेती थी हर पार्ट जो भी मतलब ऑप्शनल के पेपर के होते हैं तो।
पहले यानी कि प्रीलिम्स से पहले?
लेकिन जीएस के लिए मैंने बहुत थोड़ी कम की थी, मतलब एस्से तो मैंने शायद लिखा ही नहीं प्रीलिम्स से पहले, लेकिन प्रीलिम्स के बाद मैंने दस बारह एस्से लिखे अच्छे से, मतलब इवेलुएट भी करवाए।
ओके, ठीक है।
और मतलब एकदम सीरियस वाली जो आंसर राइटिंग होती है वो मैंने प्रीलिम्स के बाद ही बेसिकली शुरू की थी। लेकिन प्रीलिम्स से पहले मेरा सिलेबस सारा हो गया था, मैं एकदम तैयार थी कि हाँ अब आंसर राइटिंग शुरू करनी है।
तो मतलब ये एक ज़रूरी बात है क्योंकि मैं देखता हूँ बहुत सारे एस्पिरेंट जो भी शुरू कर रहे हैं तैयारी और उनका सबसे बड़ा डाउट होता है सर आंसर राइटिंग कब से करना है?
आंसर राइटिंग तब होनी तो चाहिए जब आपके पास इतनी नॉलेज है कि आप लिख सकें।
करेक्ट करेक्ट डे वन से नहीं कर सकते आप।
जी जी, डे वन से आप नहीं कर सकते हैं।
और मेंस की बात करते हैं तो मेंस में Divya एक जो इंग्लिश का कंपलसरी पेपर होता है उसको आपको क्वालिफाई करना होता है। उसमें भी हम देखते हैं कि कई बार Hindi medium के स्टूडेंट्स को मुसीबतें फेस करनी पड़ती हैं।
यस यस।
तो आपका आपकी क्या strategy थी उस इंग्लिश मीडियम के पेपर के लिए?
मतलब एक तो वो क्वालिफाइंग ही होता है सिर्फ, तो मुझे लगता है इतना उसका बर्डन लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन उसमें एक ऐसे आता है, आप ऐसे अच्छे से हैंडल करिए, मतलब आप पेपर देने जा रहे हैं UPSC में, उससे पहले आप दो तीन पेपर लिख के देख लीजिए, मतलब पूरे टाइम बाउंड मैनर में, कि ताकि आपको वहाँ जाके एकदम ऐसा हेजिटेशन ना हो कि पहली बार लिख रहे हैं। तो बस इंग्लिश कंपलसरी के लिए आप ये करिए कि ग्रामर थोड़ा देख लीजिए, बस जो भी ग्रामर वाला पोर्शन होता है, और आप अच्छे से मतलब दो चार पेपर लिख लीजिए, ताकि वहाँ जाके ऐसा ना लगे कि एकदम नया नया है।
वही प्रीवियस ईयर के थोड़े पेपर सॉल्व करके जाइए और ऐसे पे ध्यान दीजिए।
हाँ हाँ यस यस हाँ। हम्म हम्म।
आपका ऑप्शनल हिंदी था Divya तो थोड़ा सा हिंदी ऑप्शनल के बारे में बताइए आपने तैयारी कैसे की?
जी जी।
बुक्स अगर बुक आपके आ, कुछ बुक सोर्सेज हों कौन सी बुक्स आपने रेफर की?
हिंदी लिटरेचर के लिए बेसिकली विकास सर के नोट्स, मतलब वो ही है मार्केट में, मतलब मुझे जो लगता है मैंने भी वो ही पढ़े थे, तो सर के नोट्स मोर देन इनफ हैं।
ओके
आप बस नोट्स पढ़ लीजिए और मतलब प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देखिए सारे, एक बार उनको सोल्व कर मतलब लिख के देख लीजिए। तो मुझे लगता है ऑप्शनल के लिए टेस्ट सीरीज तो लगानी है, वो तो मस्ट है।
आंसर राइटिंग तो ज़रूरी है।
यस यस।
हिंदी माध्यम में अगर आप आंसर लिखते हैं तो शब्दावली कितना मैटर करती है? क्या बड़े बड़े भारी शब्द लिखने चाहिए या उनसे फ़ायदा मिलता है क्या?
मतलब ऐसा है कि आपकी लैंग्वेज एक स्टैंडर्ड की होनी चाहिए, ऐसे नहीं कि जो आप मतलब बात कर रहे हैं जिस लैंग्वेज में वो ही लिख दें। तो मुझे ऐसा लगता है थोड़ा सा आपकी लैंग्वेज स्टैंडर्ड होनी चाहिए, मतलब जो न्यूज़पेपर्स में आती है, हिंदी वाले न्यूज़पेपर्स में, या जो अच्छे नॉवेल्स में होती है, मतलब थोड़े ऐसे वर्ड होने चाहिए जो क्लासिक लगे, मतलब तो इस पे काम किया जा सकता है वो तो मतलब ड्यूरिंग प्रिपरेशन ही।
आप पढ़िए और जहाँ भी पढ़ रहे हैं आप वहाँ से शब्द उठाइए।
हाँ हाँ जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो फाइनल स्टेज की बात करते हैं अब इंटरव्यू की बात।
जी।
और इंटरव्यू में भी लेकर के लोगों का अक्सर ये डाउट रहता है कि यार तुम हिंदी में जाके बोलोगे वो लोग इम्प्रेस नहीं होंगे और वो आपको अच्छे से नहीं देखेंगे अच्छे लाइट में नहीं देखेंगे और हिंदी बोलने वालों को नंबर अच्छा नहीं देते इंटरव्यू वाले।
जी। हम्म, नहीं ऐसा तो नहीं है कि नंबर अच्छे नहीं मिलते हैं, नंबर तो <laughs> हाँ, तो मुझे ऐसा लगता है कि वही बात कि आपका मीडियम कौन सा है ये मैटर नहीं करता है, बस आप अपना कॉन्फिडेंस के साथ उनको जो भी आप जवाब दे रहे हैं उनको समझ में आ जाए और आप सही जवाब दे रहे हैं, तो मुझे लगता है कि वो आपका कॉन्फिडेंस, आपकी पर्सनैलिटी जज करेंगे, ये जज नहीं करेंगे कि आपका कौन सा मीडियम है।
आपके भी अच्छे नंबर हैं काफ़ी। आपने हिंदी में ही दिया था इंटरव्यू।
हाँ हाँ, मैंने हिंदी में ही दिया था।
तो आपको किसी पॉइंट पे ऐसा लगा कि आप असहज हैं या वो सवाल इंग्लिश में पूछ रहे हैं?
हाँ हाँ, सवाल तो इंग्लिश में ही पूछे थे।
वो इंग्लिश में ही पूछे थे?
यस यस।
तो कहीं आपको लगता नहीं कि थोड़ा वो आपके लिए मुश्किल था कि
नहीं नहीं, एक्चुअली मेरी इंग्लिश ठीक थी, तो मतलब मैम ने बोला था ट्रांसलेटर के लिए, कि, लेकिन मैंने मना कर दिया था। तो मैम ने बोला था कि हम इंग्लिश में पूछेंगे लेकिन आप जिसमें कंफर्टेबल हैं उसमें।
जवाब।
तो मैंने भी मिक्स बोला था कि मैम को समझ में आ जाए अच्छे से और मतलब ठीक लगे, मतलब
तो बेसिकली आपको UPSC ऑप्शन देता है कि अगर आप हिंदी में कंफर्टेबल हैं, इंग्लिश में नहीं है और आप चाहते हैं कि क्वेश्चंस भी ट्रांसलेट हो तो आप उसके लिए ट्रांसलेटर बुला सकते हैं।
यस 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 यस
तो ये रही strategy की बात Divya. अब बात करते हैं आपके स्टारडम पे। तो मुझे लगता है कि हमारे इस बैच से, एटलीस्ट आईपीएस बैच से, I think the most famous personality is Divya Tanwar. तो आपको कैसा लगता है?
<laughs> मतलब ये है कि ऐसे तो सबको ही अच्छा लगता है और सिलेक्शन के बाद मुझे लगता है सबको ही स्टारडम मिलता है, ऐसा नहीं है कि किसी पर्टिकुलर <laughs> ऐसा तो नहीं है, लेकिन वो ठीक है, वो शुरू शुरू में ठीक लगता है, उसके बाद थोड़ा सा हो जाता है कि आप कहीं भी जा रहे हैं, किसी से भी मिल रहे हैं, हर जगह लोग, तो थोड़ा सा लगता है बस।
नहीं, हम आपके बहुत पीछे हैं। कितनी सेल्फीज दे दी अभी तक Divya?
<laughs> अब गिनती तो नहीं की है।
अच्छा चलिए एक रैपिड फायर राउंड है हमारा, ठीक है?
हम्म,
तो उसमें मैं आपसे सवाल पूछूंगा और आपको कम शब्दों में जवाब देना।
हम्म,
तो पहला सवाल यह है कि एक कोई सलाह जो आप दो साल यंगर Divya को देना चाहेंगी जो अभी तैयारी शुरू कर रही है 2021 में, 2020 में।
आ, मैं यही सलाह दूंगी कि अपने आप पे भरोसा रखो, हो जाएगा।
तो आ, ये सलाह मतलब कहीं से तो निकल के आ रहा है, तो कहीं ऐसा था कि आपकी तैयारी के दौरान काफ़ी सेल्फ डाउट होता था?
हाँ, मतलब वो होता ही है, मुझे लगता है हर हर मतलब स्टूडेंट को होता होगा शायद। एक एक वो स्टेज आता है जब आपको डिमोटिवेटेड फील होता है कि शायद सब कर रहे हैं हम नहीं कर पा रहे, तो मुझे लगता है कि उससे घबराना नहीं है, मतलब आप अपने आप पे भरोसा रखिए, अपनी मेहनत पे भरोसा रखिए।
करेक्ट। सो हार्ड वर्क और smart work?
Mixture।
Okay, smart answer. अगर Divya Tanwar की लाइफ पे एक मूवी बनती है तो आप क्या चाहेंगे, कौन सी एक्ट्रेस?
नहीं नहीं, ऐसा ऐसा तो नहीं होगा।
नहीं मतलब चलिए, आप अगर बनती है तो आप किस एक्ट्रेस को चाहेंगी कि वो आपका रोल प्ले करे?
रश्मिका मंदाना।
अरे वाह, क्या बात, मैं ज़रूर देखूंगा। और अगर आप समय में वापस जा सकें तो कोई एक ऐसी चीज़ अपनी प्रिपरेशन में जो आप बदलना चाहेंगे?
मतलब इसके लिए मुझे लगता है कि शायद थोड़ा और मेहनत, थोड़ा सोने का टाइम कम करके और थोड़ा और मेहनत।
तो Divya Tanwar ज़्यादा सोती हैं।
यस यस।
ठीक है। कोई तीन हैबिट्स जो आपको लगता है एक या हर एक UPSC एस्पिरेंट में ज़रूर होनी चाहिए, तीन हैबिट्स।
Consistency कि आप रेगुलर पढ़ रहे हैं, और हार्ड वर्क और ऑनेस्टी।
ठीक है, तो ये था हमारा रैपिड फायर राउंड। अभी सवालों का सिलसिला जारी रखते हुए एक सवाल जो मुझे लगता है हर आपके चाहने वाले और आपके जो एस्पिरेंट्स जो आपको एडमायर यू, वो जानना चाहेंगे कि Divya Tanwar ने पढ़ाई अच्छी थी, सिलेक्शन ले लिया, बहुत बढ़िया, पर खाली समय में क्या करती थी Divya?
मैं खाली समय में सोती थी। <laughs>
अच्छा, सोना मतलब आपकी हॉबी है।
यस यस।
ठीक है, और ब्रेक्स कितने ऑफन लेते थे पढ़ाई में, अगर दिन में आप पढ़ाई कर रहे हो?
जैसे आप दो घंटे पढ़ रहे हैं तो उसके बाद आप दस मिनट का ब्रेक ले सकते हैं, कुछ कॉमेडी देख सकते हैं। मैं कॉमेडी नाइट्स देखती थी।
अच्छा, comedy nights with Kapil.
Yes yes yes.
बीच बीच में ब्रेक्स लेने लेते रहना ज़रूरी है।
हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
इस बारे में बात करेंगे Divya कि आप एक बहुत साधारण से परिवार से आते हैं, आपके पिताजी का निधन 2011 में हुआ और उसके बाद आपकी माताजी ने ही आपको पाल मतलब पाला है बेसिकली और आपकी तैयारी में।
जी जी। जी जी।
तो माताजी का क्या रोल रहा है, अगर आप थोड़ा बहुत उसके बारे में बताएंगे तो।
मतलब मम्मी का बेसिकली मैं उनको देख के मोटिवेट होती थी कि मुझे ऐसा लगता था कि शायद उनके लिए मुझे करना है ये सब। तो बेसिकली बस मैं अपने मोटिवेशन के लिए, मुझे लगता है मम्मी एकमात्र थी कि मतलब मैं वहाँ से मोटिवेशन लेती थी। और उनका मतलब सहयोग तो रहा ही है। जैसे मैं पढ़ती थी तो मुझे घर का कुछ काम नहीं करना होता था, मुझे सिर्फ पढ़ना होता था। तो ये जो सहयोग मतलब इमोशनल भी और वो आपको वैसे भी सहयोग कर रही है कि मतलब आप पढ़ाई करिए सिर्फ, तो मुझे लगता है बहुत बड़ा फैक्टर है मेरी सफलता में।
करेक्ट। और Divya, जैसे आप बहुत एक हम्बल बैकग्राउंड से आती हैं, रिसोर्सेज की भी कमी थी, राइट?
जी जी।
बहुत सारे लोग जो आपके बैकग्राउंड से, आपके जैसे बैकग्राउंड से आते हैं, वो शायद दिल्ली नहीं जा सकते, कोचिंग नहीं ले सकते, है ना? तो उनके लिए आपका क्या मैसेज होगा कि आपने इन सारे बैकग्राउंड, इस बैकग्राउंड की वजह के बावजूद भी आपने फर्स्ट अटेम्प्ट में सिलेक्शन लिया है?
मुझे बस यही लगता है कि देखिए, आप अपने पेरेंट्स को ये फील करवाइए कि आप उनके लिए कुछ बेहतर कर सकते हैं। तो रिसोर्सेज मतलब मुझे ऐसा लगता है कि आप अगर अच्छे से पढ़ाई कर रहे हो ऑनेस्टली, ईमानदारी से, तो सक्सेस आपको ज़रूर मिलेगी। तो इसलिए चाहे बैकग्राउंड कैसा भी हो, आप बस मेहनत करिए, अपने आप पे भरोसा रखिए।
तैयारी के दौरान बहुत बार बहुत सारी डिस्ट्रैक्शंस होती हैं, तो आप उन डिस्ट्रैक्शन से कैसे डील करती थी?
जी जी। मैं जब तैयारी कर रही थी उस टाइम मैं सोशल मीडिया से थोड़ा दूर थी, मतलब सिर्फ यूट्यूब चलाती थी मैं, और यूट्यूब में भी मतलब जो आपके लिए हेल्पफुल हैं, जो चीज़ें जो UPSC के प्रिपरेशन में आपको हेल्प कर रही हैं, तो मैं वही सब देखती थी। तो मुझे लगता है सोशल मीडिया से अगर आप एक डेढ़ साल दूर रहेंगे, मतलब इतना कि वो आपको पढ़ाई को डिस्टर्ब ना कर पाएँ, तो मुझे लगता है वो आपकी तैयारियों के लिए बेहतर होगा।
और आपने यूट्यूब मेंशन किया, तो कुछ ऐसे Hindi medium के लिए स्पेसिफिक आप कोई यूट्यूब चैनल्स ऐसे हैं जिसने आपको मदद की, जो आप सजेस्ट करना चाहेंगी, जो Hindi medium के लिए हों?
नहीं, ऐसे स्पेसिफिक तो नहीं कुछ, लेकिन जो आपको बेटर लगे, मतलब आप एक बार देख लीजिए हिंदू एनालिसिस के लिए जो हिंदी में मतलब एनालाइज करवाते हैं, तो आप जिसको जिसका आपको बेटर लगे आप वो देख लीजिए।
ठीक है Divya, और फाइनली मैं आपसे चाहूँगा कि आप जो भी एस्पिरेंट्स आपको देख रहे हैं उनको एक कोई मैसेज देना चाहें।
मैं बस वही जो अभी आपने पूछा कि कोई भी जो UPSC में सेलेक्ट होना चाहता है उसके पास तीन स्ट्रेंथ तो होनी चाहिए, मतलब ऐसी क्वालिटीज़ कि आप लगातार अपनी पढ़ाई करें, ईमानदारी से अपनी पढ़ाई करें, अपने लिए ईमानदार रहें, अपने पेरेंट्स के लिए ईमानदार रहें। और दूसरा मुझे लगता है हार्ड वर्क। देखिए मेहनत तो आपको करनी पड़ेगी, अगर आप मेहनत करेंगे तो सफलता आपको ज़रूर मिलेगी। Thanks.
Thank you Divya for coming here and talking to me. So know your topper series में आज हमारे साथ Divya Tanwar थी, जिनसे हमने बातचीत की। ऐसे ही हम और भी टॉपर्स को लेकर के आएंगे और उनसे उनकी strategy, उनकी लाइफ के बारे में बातचीत करेंगे। अगर आपके कुछ सजेशंस हैं कि किसी टॉपर को आप बुलाना चाहते हैं या आप चाहते हैं कि मैं उनसे कुछ पर्टिकुलर सवाल पूछूं, तो आप मेरे Telegram channel Raghvendra I P S, R A G H V E N D R A I P S पे जा करके अपने सजेशंस डाल सकते हैं। Thank you for watching.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.